हेलो एवरीवन, आप सबका welcome है twenty one days of I S code के डे फाइव में। हम लोगों ने अभी तक सीमेंट, कंक्रीट, एग्रीगेट्स, स्टोन्स इन सब के बारे में बात कर लिया था। आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे कौन कौन से ऐसे I S code हैं जो कि ब्रिक्स के लिए इम्पोर्टेंट हैं। अगेन हम यहाँ पे लिस्टिंग करेंगे और आने वाले सेशंस में हम लोग फिर टॉपिक स्पेसिफिक चलेंगे। तो आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे कि ब्रिक्स के लिए कौन कौन से I S code important हैं और उनका क्या सिग्निफिकेंस है। अभी तक अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियोस बढ़िया लगे तो उसे लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर I S one zero double seven की। I S one zero double seven आपके कॉमन बर्न्ट क्ले ब्रिक के लिए यूज़ किया जाता है। अब कॉमन बर्न्ट क्या होता है भाई? जितनी भी ब्रिक्स जो कि पकाई गई हैं, जो कि बर्न की गई हैं किल्न के अंदर, उनको हम बर्न क्ले ब्रिक कहते हैं, ठीक है। फिर आता है I S three four nine five part one. अब I S three four nine five सबसे इंपॉर्टेंट I S code है। आप किसी इंटरव्यू में जाएंगे तो कभी पूछ भी लेता है कौन सा I S code सबसे इंपॉर्टेंट है किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए। तो पर्टिकुलर चीज़ यहाँ पे ब्रिक है तो बर्न्ट क्ले ब्रिक के लिए सबसे important I S code I S three four nine five है, जिसके पार्ट वन में कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट के बारे में और उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है उसका जिक्र किया गया है। कंक्रीट के केस में या फिर जो भी ब्रिटल मटेरियल्स है, जैसे आपका ब्रिक ही क्यों ना हो गया, इस पर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को बहुत बार हम लोग क्रशिंग स्ट्रेंथ के टर्म में भी रिप्रेजेंट करते हैं। आपने पढ़ा भी होगा कि फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए वैल्यू टेन मेगा पास्कल से ज़्यादा होती है, ठीक है। और अगर हम बात कर लेते हैं सेकंड क्लास ब्रिक के लिए तो seven point five mega pascal से ज़्यादा होती है, थर्ड क्लास ब्रिक में फाइव मेगा पास्कल से ज़्यादा होती है, और जो रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स होती है उनके लिए twenty point five mega pascal से ज़्यादा होती है। तो ये सब चीज़ें कहाँ लिखी हैं? तो ये I S three four nine five में लिखी गई हैं। इसके बाद आता है I S three four nine five का पार्ट टू, जिसमें हम लोग वाटर एब्जॉर्प्शन की बात करते हैं। अगेन वाटर एब्जॉर्प्शन आपने पढ़ा है, चौबीस घंटे तक ब्रिक्स को हम क्या करते हैं, पानी में डुबो के रखते हैं और फिर वहाँ पे देखा जाता है कि फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए वाटर एब्जॉर्प्शन बीस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सेकंड क्लास ब्रिक के लिए साढ़े बाईस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, थर्ड क्लास ब्रिक के लिए आपका पच्चीस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Then आता है आपका पार्ट थर्ड, जिसमें हम लोग एफ्लोरेसेंस टेस्ट करते हैं। एफ्लोरेसेंस क्या होता है? तो जब कभी भी एल्कलीज की वजह से किसी भी सरफेस पे आपके एल्कलीज की पाउडर के फॉर्म में वाइट कलर की या येलो कलर की एक लेयर जम जाती है तो उससे उसको हम बोलते हैं एफ्लोरेसेंस। और इसकी वजह से जो आपका सरफेस होता है उसका डिके हो जाता है, उस वो पोरस बन जाता है। तो ब्रिक के लिए एफ्लोरेसेंस एक बहुत ही ख़राब चीज़ है। जैसे अब हम बात करें यहाँ पे अगर तो दस परसेंट से कम होता है तो बोलते हैं स्लाइट एफ्लोरेसेंस, दस से पच्चीस परसेंट होता है तो बोलते हैं मॉडरेट एफ्लोरेसेंस, सॉरी दस से पचास पे मॉडरेट एफ्लोरेसेंस, और पाँच पचास से ज़्यादा पे हम बोलते हैं हाई एफ्लोरेसेंस, जो कि आपका हैवी हो जाता है, जो कि आपके सरफेस को बहुत ज़्यादा डैमेज दे देता है। Then आपका आता है पार्ट फोर, जिसमें हम वार्पिंग के बारे में बात करते हैं। अब वार्पिंग क्या होता है? तो लेयर्स के बीच में मॉइस्चर में वेरिएशन, टेम्परेचर में वेरिएशन होने की वजह से जो सरफेस होती है वो मुड़ जाती है, ठीक है। और मुड़ जाने के प्रोसेस को ही हम बोलते हैं क्या, वार्पिंग। अगेन जब आप ब्रिक को ड्राई करते हैं तो मॉइस्चर में वेरिएशन तेज़ी से आता है और मॉइस्चर में वेरिएशन की वजह से आपको वार्पिंग देखने को मिलता है। तो ये आपका क्या हो गया, ये आपके पहले पांच I S code हो गए।
इसके बाद आता है हमारा I S code five four five four. अब मैं फाइव फोर फाइव फोर की बात करूं अगर, तो ये आपके सैम्पलिंग ऑफ क्ले से रिलेटेड होता है। यानी कि अगर मैं कोई टेस्ट कर रहा हूँ, मेरे पास एक बंच ऑफ ब्रिक्स हैं, तो उसमें से हम कितने ब्रिक्स को उठा के अपना डायमेंशन का या फिर किसी भी दूसरे चीज़ का सैम्पलिंग करें, टेस्ट करें, तो इसके बारे में I S five four five four पे लिखा गया है। जैसे आपको एग्जांपल के लिए बता दूं कि अगर मेरे पास जो ब्रिक्स का लॉट है वो दो हज़ार से दस हज़ार के बीच में है, तो उसमें हम लगभग बीस ब्रिक निकाल के सैम्पलिंग करते हैं और उसको चेक करते हैं कि बताओ जो हमने ब्रिक बनाया है सही बनाया है कि नहीं बनाया है, और इसमें से मैक्सिमम एक ही ब्रिक ख़राब होनी चाहिए इन बीस में से। सिमिलरली अगर हम दस हज़ार से पच्चीस पैंतीस हज़ार तक हमारे पास ब्रिक्स हैं, तो उसमें हम क्या करते हैं कि लगभग बत्तीस ब्रिक्स हम सेलेक्ट करते हैं, उसकी सैम्पलिंग करते हैं और मैक्सिमम इसमें से दो ब्रिक ही ख़राब हो सकती हैं। फिर अगर हमारे पास पैंतीस हज़ार से पचास हज़ार के आसपास ब्रिक्स का सैंपल है, तो उसमें से हम पचास ब्रिक्स निकालते हैं सैम्पलिंग करने के लिए, टेस्टिंग करने के लिए, और इसमें से मैक्सिमम तीन ही ब्रिक आपकी क्या हो सकती हैं, ख़राब हो सकती हैं। तो ये होता है आपका सैम्पलिंग। ठीक है, देखिए थोड़ा सा ब्रीफली चल रहा है क्योंकि हमें पाँच से सात मिनट में ये वीडियो खत्म करनी होती है, तो आप समझ रहे होंगे, बट स्टिल मैं कोशिश कर रहा हूँ जितना ज़्यादा हो सके आपको इन्फॉर्मेशन दे सकूँ। ठीक है, आप जो भी मैं बोलता हूँ इसको भी आप अपने कॉपी में नोट कर लिया करिए। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब आता है I S one nine nine two, ये टेस्टिंग ऑफ ब्रिक्स रिलेटेड है। और कौन से टेस्टिंग, डायमेंशन टेस्ट। हम बोलते हैं ना कि nineteen by nine by nine होता है, तो ये डायमेंशन है, तो इसकी टेस्टिंग किस में लिखी है, I S one nine nine two में लिखी है। फिर I S three four double six में मैसनरी ब्रिक, मैसनरी सीमेंट के बारे में दिया गया है। आप बोलोगे यार सीमेंट कहाँ से आ गया इसमें, ठीक है, तो चूंकि मैसनरी जो भी बनाया जाता है वो ब्रिक्स के हेल्प से बनाता है, तो इसीलिए उसमें जो सीमेंट यूज़ करते हैं उसके स्पेसिफिकेशन को हमने इस वीडियो में कवर किया है। Then आता है हमारा I S two one eight zero, ठीक है, जो कि आपका होता है heavy duty burnt clay bricks के स्पेसिफिकेशन के बारे में। अब सवाल उठता है हैवी बर्न्ट क्ले क्या है, तो कोई भी क्ले ब्रिक, ठीक है, कोई भी क्ले ब्रिक जिसका जो स्ट्रेंथ होता है वो चालीस मेगापास्कल से ज़्यादा होता है, तो उसको हम बोलते हैं हैवी बर्न्ट क्ले। इसका यूज़ हम लोग फाउंडेशंस में, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स वगैरह में करते हैं। एक और चीज़ याद रखिएगा कि ऐसे ब्रिक्स के लिए वाटर एब्जॉर्प्शन पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं होता है। तो कभी कभी आपसे पूछ भी सकता है हैवी ड्यूटी बर्न्ट क्ले क्या होती है, तो मैंने आपको बता दिया स्ट्रेंथ चालीस मेगापास्कल से ज़्यादा होना चाहिए और वाटर एब्जॉर्प्शन पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सिमिलरली अगेन आपका I S double two double two आता है, जिसमें हम परफोरेटेड ब्रिक्स के बारे में बात करते हैं। अब ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है ये परफोरेटेड ब्रिक का ही डायग्राम है, जिसमें हम लोग ब्रिक्स के बीच में छेद कर देते हैं, सिलेंड्रिकल या स्क्वायर शेप में छेद होते हैं या रेक्टेंगुलर शेप के में छेद होते हैं। ये परफोरेटेड ब्रिक्स आपके ड्रेनेज को फैसिलिटेट करने के लिए भी होता है। बहुत सारी जगह पे साउंड बल्कि हॉलो कंस्ट्रक्शन के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। एक तरह से आपके डेड लोड को कम करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। ठीक है, then आपका आता है I S three nine five two. अब थ्री नाइन फाइव टू क्या होता है, तो पार्टीशन वॉल्स वगैरह बनाने के लिए जो आप हॉलो ब्रिक्स का यूज़ करते हैं उनकी डिटेलिंग, उनके स्पेसिफिकेशन इस I S code में लिखे हुए हैं।
Then आता है आपका फेसिंग ब्रिक्स के लिए, आप ऐसे ब्रिक्स का यूज़ करते हैं जिसका टू सिक्स नाइन वन में ऐसे ब्रिक्स का यूज़ किया जाता है जो कि आप बिना प्लास्टर के सीधा यूज़ करेंगे, फेस के तौर पर यूज़ करेंगे, तो उसका हम लोग specification I S two six nine one में करते हैं। Then आता है पेवमेंट पे पेविंग करने के लिए आप जिन ब्रिक्स का यूज़ करते हैं उनका detailing I S three five eight three में लिखा गया है। सीवर पाइप्स में आप जिन ब्रिक्स का यूज़ करते हैं उनकी जो डिटेलिंग है वो फोर एट एट फाइव में लिखी गई है। सोलिंग करने के लिए, सोलिंग समझते हैं आप, एक सरफेस पे एज सोलिंग या हेडर सोलिंग करके वहाँ पे क्या बोलते हैं कि ब्रिक्स की जो एक होती है एक लेयर फॉर्म करते हैं, ठीक है। तो इस लेयर फॉर्मिंग को हम क्या बोलते हैं, सोलिंग बोलते हैं। तो जब कभी ब्रिक्स के हेल्प से कोई लेयर बिछाई जाती है तो उसको बोलते हैं हम सोलिंग। और ब्रिक्स को जिस तरीके से रखा गया है उसके नाम पे उसका, जैसे एज के फॉर्म में रखा गया तो एज सोलिंग बोल देते हैं, और हेडर के फॉर्म में रखा गया तो हेडर सोलिंग बोल देते हैं, ठीक है। तो इसकी detailing I S five seven seven nine में लिखी गई है। Then हमारा लास्ट स्लाइड जिसमें हम लोग I S six one six five के बारे में बात करते हैं। और ये क्या होता है, ये आपका जो स्पेशल शेप के क्ले ब्रिक्स होती हैं उनके डायमेंशंस के बारे में, उनके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करता है। I S two two one two के बारे में बात करेंगे तो ये ब्रिक वर्क से रिलेटेड जितने भी आपके प्रैक्टिस होते हैं, जितने भी आप काम करते हैं, उनकी जो डिटेलिंग्स है वो इस I S code में लिखी गई है। फिर आता है आपका I S three one zero two जो कि नाइनटीन नाइन्टी टू में लाया गया था, एक तरह से अपडेटेड वर्जन है। इसमें हम लोग ब्रिक्स का क्लासिफिकेशन करते हैं स्ट्रेंथ के बेसिस पे, और इसी का पुराना वर्जन है I S three one zero two nineteen seventy one, ये भी क्लासिफिकेशन करता है आपका सॉलिड ब्रिक्स का स्ट्रेंथ के बेसिस पे, ठीक है। तो पुराना वर्जन नाइनटीन सेवेंटी वन था, उसका अमेंडमेंट आया नाइनटीन नाइन्टी टू में और अपडेट होकर हमको वैल्यूज़ देखने को मिल गई। आपने देखा भी होगा कि I S code में समय समय पर अमेंडमेंट्स आते रहते हैं क्योंकि नई नई चीज़ें डिस्कवर होती रहती हैं। तो ये है आपके important I S codes bricks के रिगार्डिंग। हम लोग अगेन लिस्टिंग वाला काम करते रहेंगे, ठीक है। और जब आपके जितने भी मटेरियल्स हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे फिर हम लोग टॉपिक स्पेसिफिक जाएंगे। वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इसको लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा, ठीक है। बाकी कोई प्रॉब्लम है, कोई टॉपिक चाहते हैं जो आपको पढ़ना है, आपको नहीं समझ में आ रही है, तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं कि सर मेरे को ये स्पेसिफिक टॉपिक चाहिए। जैसे ये सीरीज़ कंप्लीट होगी मैं उस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो लेकर जी ज़रूर आऊँगा। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thank you so much, God bless you.